Hi guys, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. आज के इस video के अंदर ना मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी गाड़ी के Headlights किस तरीके से रिस्टोर कर सकते हो घर पर ही, एकदम सिंपल और इसी तरीके से और बहुत ही कम खर्चे में। So let's get started.
Alright, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें लगने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें लगेगा ये ब्लैक पेंट। ये ग्लॉसी ब्लैक पेंट मैंने लिया हुआ है एज अ बेस कोट, ठीक है। उसके बाद हम लोग लगाएंगे हमारा ये क्रोम वाला पेंट। बेस कोट के ऊपर मैं इसे क्रोम से चढ़ाऊँगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये क्लियर कोट, जो कि हमारे सामने का जो फाइबर है, ग्लास है, उसके ऊपर मैं इसे यूज़ करूँगा। यहाँ पर उसके बाद जो सैंडिंग के लिए मैंने पेपर्स यूज़ किए हैं वो 600 वाला मैंने पहले यूज़ किया है। ये जो हमारा अंदर का रिफ्लेक्टर है ना, उसके लिए मैं ये यूज़ करने वाला हूँ। आप 500 का भी ले सकते हो। और साथ ही साथ जो हमारा आ, सामने का जो फाइबर ग्लास है उसके लिए मैंने यहाँ पर 1200 का लिया है। आप चाहे तो 1200 का ले सकते हो या 1500 का भी ले सकते हो। उसके बाद जो ग्लास हम लोग निकालेंगे ना, उसे वापस फिट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा सिलिकॉन लेके रखा हुआ है। अगर ज़रूरत पड़े तो हम लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना हमें इस प्रोजेक्ट के लिए लगने वाली हैं।
ऑलराइट, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने मेरा जो Headlight है उसे रिमूव कर लिया है, ठीक है। और ये कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है, रिफ्लेक्टर वगैरह गया हुआ है। तो सबसे पहले ना आप लोग को क्या करना है, इस पूरा जो रिफ्लेक्टर है आगे का जो ग्लास होता है ना, फाइबर ग्लास, उसको आपको रिमूव करना है। उसके लिए ये जो आपको सील दिख रहा है यहाँ पे साइड में एजेस पे, इसे आपको हीट करना है। और उसे हीट करने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ ये जो हेयर ड्रायर है, इसका यूज़ करूँगा, ठीक है। हीट करके आपको उसको निकाल लेना है। निकालने के बाद जो पहली चीज़ आपको करनी है वो ये करनी है कि ये जो ग्लास है इसे आपको अच्छी तरीके से ना सैंडिंग करनी है। यहाँ पर जो सैंडिंग करने के लिए मैं पेपर यूज़ कर रहा हूँ वो 1200 का यूज़ कर रहा हूँ, आप 1500 का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसको सैंडिंग करते वक्त आपको पानी से करना है और तब तक करना है जब तक वाइट पाउडर मतलब वाइट वाटर ना निकले इसमें से, क्योंकि ये येलो पहले निकलता है उसके बाद वाइट निकलता है, तब आपको रुकना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा अभी वाइट जो है पूरा गंदा निकल रहा है। अब यहाँ पर मैंने ये पूरा जो घसने का काम है या फिर सैंडिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद ना मैं क्या करूँगा, ये जो थिनर है आप थिनर यूज़ कर सकते हो या दूसरा कोई भी केमिकल यूज़ कर सकते हो, इससे इस पूरे ग्लास को मैं क्लीन करूंगा ताकि कोई भी डस्ट पार्टिकल्स ना रहे। उसके बाद ये जो मेरा रिफ्लेक्टर है इसकी आप हालत देख सकते हो, पूरे का पूरा मतलब एकदम गंदा हो चुका है अंदर की तरफ से। तो इसको ना सबसे पहले मुझे क्लीन करना है, ठीक है। तो ये जो रिफ्लेक्टर है यही मेन होता है हमारे गाड़ी में, जो जो हमारा लाइट है उसको अच्छी तरीके से बाहर रिफ्लेक्ट करता है, बाहर अच्छी तरीके से हमें विजिबिलिटी देता है, ठीक है। और ये पूरी तरीके से गंदा हो चुका है, तो इसको ना मैं साफ करने वाला हूँ। और इसे साफ करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ ये 600 नंबर वाला पेपर, ठीक है। इसको ना अच्छी तरीके से मैं अंदर से सैंडिंग कर लूँगा, जितना जो कुछ भी है वो सरफेस वो अच्छा एकदम क्लीन कर लूँगा।
साथ ही साथ जो हमारा ऊपर का ग्लास है ना, जैसे ही आप उसके ऊपर क्लीनिंग करोगे या फिर सैंडिंग करके उसको जो मैंने कहा था कि थिनर से आपको क्लीन करना है, वो क्लीन करने के बाद आपको इसके ऊपर एक कोट अप्लाई करना है क्लियर कोट का, ठीक है। तो क्लियर कोट का मैंने सिर्फ एक ही कोट अप्लाई किया हुआ है इसके ऊपर, तो आप देख सकते हो डिफरेंस कितना अच्छा आ रहा है, ठीक है। जो फाइबर है या फिर जो ग्लास है वो अच्छा खासा हो चुका है। तो उसके बाद हम लोग अभी देख लेते हैं कि हमें रिफ्लेक्टर्स के साथ क्या करना है। रिफ्लेक्टर को हमें अगर करना होगा तो सबसे पहले हमें इसकी सैंडिंग मैंने यहाँ पर कर ली है, ठीक है। सैंडिंग करने के बाद अब मैं क्या करूँगा, इसका जो साइड वाला पोर्शन है ना उसको अच्छी तरीके से मास्किंग टेप से पूरी तरीके से मास्क कर लूँगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने पेपर वगैरह सब कुछ लगा के इसको अच्छी तरीके से कवर कर लिया ताकि जो कलर है वो बाहर की तरफ ना जाए। अब यहाँ पर सबसे पहला जो कोट लगेगा वो लगेगा ब्लैक कलर का। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक ब्लैक कलर का बेस कोट कर लिया है, ठीक है। अब इस ब्लैक कलर को मैं सूखने देने वाला हूँ और इसके बाद मैं इसके ऊपर क्रोम लगाने वाला हूँ, ऑलराइट, मतलब क्रोम का जो पेंट है वो करने वाला हूँ। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो क्रोम का मैंने पेंट किया हुआ है वो कुछ इस तरीके से लग रहा है, पर ये अभी फिलहाल के लिए सिल्वर लग रहा है, पर जब तक ये सूख जाएगा अच्छी तरीके से तो ये अच्छा खासा इफेक्ट देगा क्रोम का। अब यहाँ पे एक बार आपको याद रखनी है वो ये है कि ये जो आप पेंटिंग का वगैरह काम करोगे ना तो आप उसे घर के बाहर करना, घर के अंदर मत करना, क्योंकि इसकी जो स्मेल होती है वो बहुत ज़्यादा बेकार होती है। और जो इसकी टेक्निक है, जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपको ना बेस कोट लगाना है ग्लॉसी ब्लैक, उसके ऊपर आपको क्रोम का जो स्प्रे है वो करना है, क्योंकि उस पर ही वो ज़्यादा इफेक्टिव या फिर ज़्यादा इफेक्ट देता है क्रोम का। अगर आप डायरेक्ट क्रोम लगाओगे तो वो आपको डायरेक्टली सिल्वर ही देगा, पर अगर आप ग्लॉसी ब्लैक के ऊपर क्रोम को पेंट करोगे तो आपको जो इफेक्ट है वो अच्छा खासा देगा, मतलब नॉर्मल से भी बहुत अच्छा खासा देगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने जो फिटिंग है वापस से कर ली है। मैंने इसे कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ हीट करके वो जो सिलिकॉन पेस्ट है उसे लगा दिया है और इसे वापस से फिक्स कर दिया है।
ओके गाइस, तो देख लिया कितना सिंपल और इजी तरीका है इसे बनाने का। यहाँ पर ना आपको जो कुल मिला के खर्चा आएगा वो अराउंड एट हंड्रेड रुपीज़ आएगा, क्योंकि मैंने ना इसको लेकर बाहर भी पूछा था, मतलब किस किस का कॉस्ट कितना आएगा अगर हम लोग इसे बाहर से रिस्टोर करवाते हैं, तो मुझे ऑलमोस्ट हज़ार से बारह सौ रुपये कहा था एक Headlight का, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आठ सौ रुपये में दोनों Headlight कर दिए। अगर मैं नए भी लेने जाता हूँ तो मुझे करीबन आठ से दस हज़ार खर्चा करना पड़ता, इसलिए मैंने इसे यहीं पर बना दिया। पर्सनली मैं रात को ड्राइविंग नहीं करता हूँ, एज अ सेफर साइड मैंने इसे बनाया हुआ है। अगर आप लोग इसे बनाते हो तो मेक श्योर करना कि आप थोड़ा पेशेंस से बनाओ। वीडियो के अंदर मैंने सारी चीज़ें आपको एडिट करके बताई हुई है, पर अगर आप लोग बनाओगे तो थोड़ा टाइम लेके बनाएं, अच्छे से बनाएं। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, बहुत अच्छा लगा हो सब्सक्राइब कीजिए। Hope you see in my next video. Till then take care, bye bye.